हलो गाइस तो कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है क्रिस और आप देख रहें टेक्मेंटिक चैनल तो जैसे कि पता होगा आपको वीवो के सब ब्रैंड कमपनी आईक्यू 5 जनवरी को अपने फ्लैक्शिप आईक्यो 9 सेरीज को लौंच करने वाली है इस सेरीज में दो फोन लौं 9 सेरीज में हमें 4700MH बैटरी देने वाला है और साथी 120W fast charging और 50W wireless fast charging के support देने वाला है हाला कि wireless charging बस Provision में मिलने वाली है आग्यू ने ये मनसे नहीं किया है कि कौन से बेडियनट में 4700MH की बैटरी देने वाला है लेकिन जहान तक मुझे पता है ये IQ9 PRO में ही हमें देखने को मिलने वाला है और IQ9 में IQ9 Pro से थोड़ी छोटे बैटरी होगी और IQ की इस पोस्टर को देखकर ये पता चल रहे कि नीचे की साइड USB पोर्ट के साथ थोड़ी सी साइड की तरफ SIM कार्ट शलोट और मैक्रोफोन भी देखने को मिलने वाली है लेकिन 3.5 mm headphone jack कहीं नज कहा है कि IQ9 series में Snapdragon Gen 1 processor with enhanced version of LPDDR5 और overclock version of UFS 3.1 storage देखने को मिलने वाला है कंपनी ने ये भी कहा है कि IQ line-up में 3-dimensional vapor cooling system मिलेगी जो कि 3926 mm² के system area में लगी होगी और IQ ने ये भी confirm कर दिया है कि IQ9 series में Samsung की 2K 120Hz E5 AMOLED display इंस्टोल किया गया है मतलब कि display quality जबरस्त होने वाली है camera features की बात करें तो IQ9 series में triple camera setup देखने को मिलेगी जो कि 50 MP Samsung GN5 camera setup with gimbal stabilization की support देखने को मिलने वाला है और 150 degree ultra wide angle camera unit भी लगी होगी यहां आप देख सकते हो यह दोनों फोटो ultra wide angle camera से लिया गया है और यह दोनों फोटो उसी location की है बट यह फोटो fish eye mode से लिया गया है फोटोस देखकर लग रहा है कि IQ9 series की camera quality बहुत जबर्जस्त होने वाली है पर यह सब चीज हमें पांच जन्मेरी को ही पता चलेगा तब तक के लिए हम इंतिजार ही कर सकते हैं तो बस काईज वीडियो को यह पर समाप्त करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करना ना भोले और ऐसे ही टेक वीडियो से देखने के लिए subscribe करना ना भोले तो फिर मिलेंगे अभ झाल